मैं ये पूछना चाह रहा था कि जब आप उस्ताद जी के साथ या उस्ताद शाहिद परवेज के साथ या भारत के तमाम बड़े कलाकारों के साथ संगत करते हैं, तो उन कलाकारों का जो कद है संगीत के क्षेत्र में, वो तो आप अभी उस पर हम बात ही नहीं कर रहे हैं, हम उम्र पे ही बात कर रहे हैं।
जी जी
वो उम्र में भी आपसे अच्छी खासी उनकी उनकी उम्र आपसे ज्यादा है, तो वो ये जो आपके सारे मित्र हैं बीस बीस साल बड़े वाले, इससे आपको आराम मिलता होगा, उनसे डर नहीं लगता होगा, लगता होगा चलो ठीक है।
बिल्कुल,
<laughs>
आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। और और, और दूस, दूसरी बात क्या होती है कि जैसे हम उस्ताद शाहिद परवेज परवेज जी के साथ अभी हम ऐसे तो भाई साहब भी बोल देते हैं, शाहिद भाई भी बोल देते हैं, लेकिन पब्लिक पब्लिकली तो उस्ताद हैं ही वो, और वो अलग बात है वो छोटे भाई की तरह मानते हैं हमको। तो जब बातचीत करते हैं तो शाहिद भाई बराबर हमको बोलते हैं कि मिथिलेश जी आप खाली tabla अच्छा बजाते हैं इसीलिए हम आपको नहीं इतना प्रेफर करते, हमको आपके साथ बात करना भी बहुत अच्छा लगता है। क्यों? फिर बोले कि क्यों अच्छा लगता है कि आप बहुत आ, मतलब एक लॉजिकल बात करते हैं और आपकी बातों से लगता है आपने उस बात का अनुभव किया हुआ है, तो वो वो हमको बहुत अच्छा लगता है।
हम्म।
और ऐसे बहुत सारे लोग हैं कलाकारों में भी कि उनको बहुत अच्छा लगता है। रोनुदा रोनुदा कहते हैं कि मिथिलेश भाई आपके साथ प्रोग्राम हो गया, उसके बाद जो घंटा दो घंटा बैठना होता है वो बहुत अच्छा लगता है। क्यों अच्छा लगता है ये नहीं पता है, लेकिन अच्छा लगता है। तो हमको लगता है ये जो बड़े लोगों से दोस्ती है और उनके उनका जो एक मतलब मानसिक जो कद है उसमें धीरे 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 उन्होंने अपने मानसिक कद के बराबर हमको कर दिया होगा शायद, तभी <laughs> लोग खप लोगों के बीच खप जाते हैं।
रोनू दा तो इतना स्नेह करते हैं Raaggiri को और मुझे। अभी उनके ऊपर जो फिल्म बनी थी, जो फिल्म डिवीजन की, उसमें भी शुरुआत का जो हिस्सा है वो मैंने जो इस तरह की बातचीत जैसे आपके साथ कर रहा हूँ, वैसे ही उस बातचीत में जो मैंने रोनू दा का परिचय दिया था, वो परिचय ही उस फिल्म की शुरुआत में लगाया गया है।
जी जी जी
तो रोनू दा तो मतलब जितने कमाल के कलाकार हैं, जितने सहज कलाकार हैं, उतने ही कमाल के वो व्यक्ति भी हैं।
ओ
अच्छा मिथिलेश जी, कभी ऐसा होता है क्या कि जैसे मान लेते हैं किसी बड़े कलाकार के साथ एक कार्यक्रम हुआ, या बड़े कलाकार के साथ नहीं, किसी भी कलाकार के साथ इसको कहना चाहिए कार्यक्रम हुआ, और वहां समय सीमा थी, मान लेते हैं कि आपके सामने साठ मिनट का समय आपको दिया गया था कि साठ मिनट बजाना है।
जी, जी
कभी ऐसा भी होता है कि वो साठ मिनट बजा के आए और मन नहीं भरा, तो फिर जब होटल में लौटे तो कहे यार मजा नहीं आया, चलो हम लोग बैठ के फिर से बजाते हैं, कभी ऐसा होता है?
जी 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 हुआ है। आपने बहुत अच्छी बात कही और ये हम आपको अब बताते हैं, राशिद भाई के साथ हुआ है।
राशिद भाई के साथ एक रिकॉर्डिंग थी और टेलीविजन की रिकॉर्डिंग थी, मतलब टेलीविजन के लिए हो रहा था, लेकिन बाहर हो रहा था किसी के लिए, तो और बड़ा अच्छा प्रोग्राम हुआ, अच्छा हो गया, सब शूटिंग बहुत अच्छी हो गई, गाना बजाना हो गया।
हाँ हाँ।
फिर हम लोग कहीं जहाँ खाना था हम लोगों का वहाँ भी बैठे, वहाँ खाना भी हो गया, थोड़ा गाना बजाना भी हो गया। फिर जब हम लोग निकले तो राशिद भाई कहते हैं, यार कहाँ जा रहे हो तुम लोग, क्या क्या कर रहे हो? हम बोले अब अरे सबको जाने दीजिए, सब लोग की परिवार वाले लोग हैं। तो वो कहते हैं कि अरे छोड़ो यार, चलो होटल चलते हैं। तो वो होटल में थे, तो पहले होटल चलो फिर देखेंगे। फिर होटल ले जाके और तीन साढ़े तीन बजे रात तक गाना बजाना हुआ। और वो आपको हम ये बताते हैं शिवेंद्र जी कि ये कई बार होता है, और कि वो गाना बजाना शायद कभी स्टेज पर संभव नहीं है। वो जो होता है कई बार तो कई बार तो हमारा अपना एक्सपीरियंस ये है कि ग्रीन रूम में दस मिनट में ऐसा गाना बजाना हो जाता है कि हम लोगों का मन उसी से भर जाता है।
हम्म।
बाद में तो स्टेज में भगवान जानता है कि जो भी होगा देख लेंगे, ये होता है। और वो आपने कहा तो हमको याद आ गया राशिद भाई वाली बात कि महमूद भाई
आखिरी में आखिरी में मिथिलेश जी, मैं यही जानना चाहूंगा कि जिस सहजता से हम लोग बात कर रहे हैं, एक कलाकार के लिए सहज होना कितना जरूरी है?
जी, आ, अगर आपको कला में असर चाहिए, आपकी कला का असर हो, वो सस्टेन करे, तो आपको सहज होना जरूरी है।
हम्म।
अगर आपकी कला कला में संवेदनशीलता है तो आपको सहज होना नहीं पड़ेगा, आप सहज हो ही जाएंगे। तो जितने बड़े कलाकार, इसीलिए जितने भी हम हमारी नज़र में बड़े कलाकार हैं, और जब हम लोग कहते हैं वो बहुत सहज हैं, तो इसके इस सहज होने के लिए उनको कोई मेहनत नहीं करना पड़ता है। वो जो कला का जो व्यक्तित्व है, कला इतना बड़ा है ना, उसके पास जब वो बैठते हैं तो जब उस उसकी ऊंचाई का एहसास करते हैं, वो सहज हो जाते हैं कि धीरे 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 उन उनके ऊपर सहजता इतना हावी हो जाता है कि दुनिया के लिए उनको, लोगों को लगता है कि ये सहज है, ये सहज है, लेकिन नहीं, वो सहज होना उनकी मजबूरी है, वो असहज हो ही नहीं सकते। और अगर वो असहज होंगे तो उनके कला की जो संवेदनशीलता है वो इफेक्टेड हो जाएगी। जो छुअन है, जो प्राकृतिक रूप से tabla हो, गाना हो, सितार में सितार हो, वो जो आपके हृदय को जो छूता है, जो आपको भुला देता है कि अभी साढ़े दस बजे ग्यारह बज जाएंगे तो मेट्रो नहीं मिलेगा। आप जब निकलते हैं बाहर तब आपको पता लगता है कि अरे ग्यारह बज गए क्या।
अच्छा तो अब तो मेट्रो नहीं मिलेगा। ये तभी हो सकता है जब वो कलाकार सहज है, जो कहना चाह रहा है सितार के माध्यम से कह रहा है, गाने के माध्यम से कह रहा है, तबले के माध्यम से कह रहा है, और वो कनेक्ट कर रहा है, वो आप तक पहुंच रहा है। ये जब तक वो सहज नहीं है तब तक नहीं पहुंचेगा, तब तक मेरे पास पहुंचेगा। हमको पता है कि धतक धगन धग दिना धगन धग दिना गिना, हम जानते हैं कि बज रहा है। आपको बोलों का नहीं पता कि ये धतक धगन धगन नहीं, लेकिन जब धतक धगन धग दिना धगन धग दिना गिना वो बजता है तो यार कोई आपको कहता है कि सुनिए अभी फलाने का फोन आ रहा है, थोड़ा बात कर लें, रुको रुको दो मिनट रुको यार, दो मिनट रुको, रुको, बात ऐसे इशारा करते हैं। आपको संगीत नहीं समझ आ रहा है आ रहा है आपको अट्रैक्ट कर रहा है वो वो अट्रैक्ट जो कर रहा है उस बोल की सहजता।
मिथिलेश जी, आपने हमारे लिए समय निकाला, बड़ी दिलचस्प बातचीत हुई। दरअसल ये लगा ही नहीं कि हम आ, कोई इंटरव्यू कर रहे हैं, बल्कि ऐसा लगा कि जैसे अपने घर में बैठे किसी एक अपने परिवार के व्यक्ति से बातचीत कर रहे हैं। आपकी सहजता के लिए, आपके समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और हमारी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं।
नमस्कार। Raaggiri के सभी श्रोताओं को, जो हमको अभी देख पा रहे हैं या जो बाद में भी देखेंगे, सबको मेरा नमस्कार। और ख़ास करके शिवेंद्र भाई को कि इन्होंने हमको इस लायक समझा कि इस मंच पर से हमको अपनी बात कहने का मौका दिया और इतने सहज ढंग से आपने बात किया शिवेंद्र भाई कि आपको अलग से मैं धन्यवाद देता हूँ। और मुझे बहुत अच्छा लगा है बात करके। और कभी भी कुछ होता है Raaggiri के लिए तो मैं जरूर करना चाहूँगा। धन्यवाद।
ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाएं और अपनी राय रखें। इसके अलावा Raaggiri को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस करें, जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो लेकर आएंगे आपके पास जानकारी यानी नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। आप वक्त हो तो तुरंत देखें, नहीं तो बाद में भी इस वीडियो को देख सकते हैं। हम आपको बता दें कि Raaggiri भारतीय शास्त्रीय संगीत के बारे में जागरूकता फैलाने का एक मंच है, जो एक रजिस्टर्ड ट्रस्ट है और दो हज़ार चौदह से हम छोटे बच्चों के लिए खास तौर पर ये मुहिम चला रहे हैं, जिसका टाइटल है सुनेंगे तभी तो सीखेंगे।